हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू देसी तड़का मैं हूँ आभा और आज मैं आपसे वनीला ऐस्क्रीम की रेसिपी शरय करने जा रहे हूँ यह रेसिपी एगलेस और नो आईस्क्रीम मशीन रेसिपी है अगर आपको मेरे रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और मेरी रेसिपी इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें तो आए चले शुरुआत करते हैं वनीला एस्क्रीम बनाने के लिए मैंने यहां लिया है एक कप हेवी विप क्रीम आप चाहे तो अमूल फ्रेश क्रीम या हेवी क्रीम में यूज़ कर सकते हैं हाफ कप स्वीटन कंडेंस मिल्क यह होममेट कंडेंस मिल्क है और इसकी रेसिपी आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं इसका लिंक में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन करूंगी और एक टीस्पून वनीला एसेंस यहां पर मैंने एक ग्लास का बाउल लिया है मैंने इसे ब्लेंडर ब्लेट्स के साथ 10-15 मिनिट के लिए फ्रीजर में ठंडा होने के लिए रख दिया था ऐसा करने से क्रीम जल्दी बीट हो जाती है और अच्छे से बीट होती है अब हम इस बाउल में क्रीम डालेंगे और इलेक्रिक या हैंड बीटर से 25-30 से के लिए क्रीम को लो स्पीट पर बीट करेंगे यह देखे करीब 30 से के बाद क्रीम अब कापी थिक हो गई है हमें इसे stiff peak तक beat करना है इसे हम और करीब 30 सेकंड के लिए beat कर लेंगे ये देखे क्रीम में अब stiff peak बनने लगे है हमें क्रीम को बहुत जादा beat नहीं करना है वरना क्रीम से butter release होने लगेगा अब हम इस fatty हुई क्रीम में sweetened condensed milk डालेंगे और एक टीजपून वनिला essence डाल कर क्रीम में gently mix कर लेंगे मिक्षर को 10 से 15 सेकंड टक low speed पर beat कर लेंगे ताकि सारे चीजे अच्छे तरह से mix हो जाएं अब हम इसे किसी glass या plastic के container में shift कर लेंगे आप चाहे तो ice cream को same container में भी set कर सकते हैं ice cream को spoon या spatula से एक level का कर लेंगे इसे cling wrap या aluminum foil से cover कर देंगे container का ढखकन बंद कर देंगे और इसे freezer में 3-4 घंटे के लिए set होने देंगे करीब 4 घंटे के बाद ये देखिए ice cream काफी set हो गई है अब हम इसे spoon या fork से इस तरह थोड़ा चला लेंगे ऐसा करने से ice cream market जैसे क्रीमी बनती है और इसमें ice crystals नहीं पढ़ते हैं इसे फिर से cling wrap से cover करके ढखकन लगा कर बंद कर देंगे और इसे freezer में overnight या 7-8 घंटे तक set होने के लिए रख देंगे फ्रेंट्स 8 घंटे के बाद हमारी vanilla ice cream तयार है चली अब हम इससे serving plate में निकाल लेते हैं जैसा कि आप देख सकते हैं vanilla ice cream कितनी creamy बनी है trust me यह homemade vanilla ice cream काफी addictive है आप इसे जरूर से try करें और अपने experiences comment box में share करें अगर आपको मेरी ये vanilla ice cream की recipe अच्छी लगी तो वीडियो के नीचे like का बटन क्लिक करें और मेरे चैनल को subscribe करना ना भूले अगर आप मेरी recipes try करते हैं तो facebook या instagram पर hashtag देशी तड़का के साथ share करें thank you for watching bye bye